विशाल ब्रह्मांदिय टेपेस्ट्री में, जहां तारे और ग्रहन रित्य करते हैं, एक खोज ब्रह्मांद की उत्पत्ती की कहानी को चुनौती देती है। आज के वीडियो में, हम एक ऐसे एक्सो प्लेनेट के रहस्य को उजागर करने के लिए ब्रह्मांदिय इतिहास में उतरते हैं जिसने ब्रह्मांदिय मांदंडों को चुनौती देने का साहस किया है। व्योमोलोजी के नए एपिसोड में आपका स्वागत है। ब्रह्मांद के एक सुदूर कोने में, खगोलविदों ने एक निशिद दुनिया, LHS 3154B नामक एक एक्सो प्लेनेट के बारे में पता लगाया। क्या खास है इस अनोखे ग्रह में? ये एक ब्रह्मांदिय हेवी वेट है, जो एक बौने तारे के चारो और नृत्य कर रहा है जो इस तरह के खगोली अप्वेय को सभालने के लिए बहुत छोटा प्रतीत होता है। एक ग्रह की कल्कना करें, जिसका द्रव्यमान प्रित्वी से 13 गुना अधिक है, जो हमारे सौर मंडल के बरफीले विशाल नेप्चियूं के समान है। अब, इसे हमारे सौर्य से 9 गुना कम बड़े तारे के करीब घूमते हुए देखें। यह उन सभी चीजों को चुनौती देता है जिनके बारे में हमने सोचा था कि हम ब्रमान्दिय व्यवस्था के बारे में जानते हैं। इस रहस्योद घातन ने खगोल विदों को चकित क कर दिया। LHS 3154B और उसके मूल तारे के बीच ड्रव्यमान अनुपात तर्क से परे है प्रित्वी सूर्य युग्म से सैकरों गुना अधिक। जैसा की पेन स्टेट यूनिवसिटी के प्रोफेसर सुवरत महादेवन कहते हैं, हम इतने कम ड्रव्यमान वाले तारे के इतने भारी ग्रह के अस्तित्व की उम्मीद नहीं करेंगे। इस खगोलिय घटना को समझने के लिए हम तारों और ग्रहों के जन्न की ओर मुरते हैं। लेकिन LHS 3154B इस कथा को चुनौती देता है और हमारे ब्रहांडिय समझ पर पुनर्विचार की मांग करता है। रहने योग्य ग्रह खोजक के साथ वैग्यानिक ब्रहांडिय रसातल में जाकते रहते हैं। HPF टेकसास में मैकडॉनल्ड्स वैद्शाला में एक टेलिस्कोप थंडे सितारों की परिक्रमा करने वाले ग्रहों का पता लगाता है जो मायावी गोल्डी लॉक्स जोन को खोजने का प्रयास करता है जो न बहुत गर्म न बहुत थंडा बिलकुल सही। लॉकिक भागय के एक मोर में, HPF ने न केवल एलेचेस्ट 3154B को देखा, बलकि सभी अपेक्षाओं को पार कर गया। ये खगोलिय विचित्रता स्थापित परंपरा को खारिच करती है, जो हमारी आकाश गंगा में सबसे आमतारों के आसपास ग्रह निर्मान की हमारी समझ के लिए एक लिटमस तेस्ट बन गई है। जैसे ही हम इस ब्रह्मान्दिय नातक पर गांगिय पर्दे खीचते हैं, एलेचेस्ट 3154B हमें हमारी ब्रह्मान्दिय निश्चित्ताओं पर सवाल उठाने के लिए प्रेरित करता है। एक ग्रह वहान रित्य कर रहा है जहां ऐसा नहीं होना चाहिए, एक सितारा एक अप्रत्याशित अतिती की मेजबानी कर रहा है। ब्रह्मान्द के माध्यम से हमारी यात्रा जारी है, जो हमें महान अग्यात का पता लगाने के लिए प्रेरित करती है। तब तक उत्सुक रहें। अपने विचार हमें टिपपनियों में अवश्य बताएं और देखते रहे व्यमोलोजी। धन्यवाद।